Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
सो गाइस हमारे पास ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन बोल रहा है a very long bar magnet, एक लंबा सा बड़ा सा bar magnet है, ठीक है, वो प्लेस किया जाता है नॉर्थ पोल उसका, कहाँ पर, coinciding with centre of a circular loop. एक circular loop है जिसमें करंट फ्लो हो रही है, ठीक है, एक circular loop है जिसमें करंट फ्लो हो रही है, इलेक्ट्रिक करंट, उसकी वैल्यू है आई, ठीक है। तो उसका जो सेंटर है उस लूप का, उस सेंटर पर हमारे पास हमारा जो ये हमारे पास जो bar magnet है, ठीक है, उसका नॉर्थ पोल उसमें सेंटर के साथ कोइंसाइड है, मतलब उसका सेंटर और नॉर्थ पोल एक साथ वहाँ पर रखा गया है, मतलब सेंटर पर ही नॉर्थ पोल रखा गया है। सो अब क्या हो रहा है, the magnetic field due to the magnet at a point on the periphery, periphery of the wire is B, magnetic field दे रखा है बी, ठीक है, वहाँ पर the radius of the loop is a, loop का रेडियस हमें दे रखा है ए है, जो करंट कैरिंग लूप है, ठीक है। The force on the wire is, तो वायर पे फोर्स क्या होगा वो हमें बताना है। ये चार ऑप्शन है हमारे पास, तो इसके इसको हम देखेंगे। पहले हम क्या करते हैं, एक लूप हम यहाँ पर देख लेते हैं, लूप हमारे पास है, ठीक है, यहाँ पर इस तरह से लूप है, लेट से ये लूप है हमारे पास, इस तरह से लूप है कोई, ठीक है, इसमें करंट फ्लो हो रही है, इस लूप में करंट फ्लो हो रही है, तो उसको भी हम डिनोट कर देते हैं इस तरह से। यहाँ लेट से इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रही है, ऐसे इसमें करंट फ्लो हो रही है, ठीक है, इस डायरेक्शन में I करंट इसमें फ्लो हो रही है। अब क्या करते हैं, इसका ये जो सेंटर है, सेंटर इस पर क्या है, हमारे पास एक मैग्नेट है इस तरह, नॉट दैट, हमारे पास मैग्नेट है इस तरह से। सो मैग्नेट का क्या, क्या हो रहा है, मैग्नेट क्या हो रहा है यहाँ पर, ऐसे सेंटर में उसका, उसका जो नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, इस तरह से सेंटर में उसके जो सर्कुलर रिंग है, circular loop है, उसका जो सेंटर में नॉर्थ पोल इस तरह से रखा गया है। तो ये हमारा नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, और ये सर्कुलर सर्कल है, लूप है, इसमें करंट फ्लो हो रही है, तो उसका सेंटर पे लाया गया, यह सेंटर है पी, लेट्स से पी इसको, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही सेंटर लाएँगे तो यहाँ पर पहले से करंट फ्लो हो रही है इसमें, ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है यहाँ पर, इसकी रेडियस डिस्टेंस दे रखी है वो कितनी है, ए दे रखी है, तो चारों तरफ होगी ये ए, ठीक है, ए इस तरह से उसकी डिस्टेंस है, रेडियस है लूप की, वो क्या है, ए है, ठीक है। और हमारे पास यहाँ पर मान लेते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर हम ये मान लें कि ये जो डिस्टेंस एक छोटा सा हम यहाँ पर कट कर लेते हैं, D L, D L part यहाँ कट करें, अगर छोटे से पार्ट के लिए हम देखें यहाँ पर डी एल पार्ट, एल पार्ट पूरा इसका एल माने वैल्यू, लेंथ इसकी अगर एल माने तो इस तरह से हम लिख सकते हैं जो करंट इसमें फ्लो हो रही है, लूप में जो करंट फ्लो हो रही है वो क्या होगी, लूप में जो करंट फ्लो होगी वो होगी I D L, ठीक है, क्या होगी, I D L, ठीक है, करंट इन लूप, करंट इन लूप ये होगी I D L इस तरह से, ठीक है। उस छोटे एलिमेंट की बात कर रहे हैं डीएल एलिमेंट में। अगर डीएल एलिमेंट ऐसे काटा जाए यहाँ पर डीएल, तो उस डीएल एलिमेंट में इस तरह से आईडीएल करंट फ्लो हो रही है। सो अब पूरे इस पे फोर्स क्या लग रहा है, जैसे ही हम यहाँ पर एन यहाँ पर लाएंगे, मतलब नॉर्थ पोल इसका लाएंगे, तो नॉर्थ पोल की वजह से क्या होगा, क्योंकि नॉर्थ पोल से magnetic field लाइन इस तरह से एमिट होगी, बाहर निकलेंगी। तो जो लाइन निकलेंगी वो क्या करेंगी, इस तरह से चारों तरफ उस लूप पर इस तरह से फॉल होंगी, ठीक है, एक फव्वारे की तरह, ठीक है, जैसे होता है उस तरह से यहाँ पर होगी। तो इस पूरे लूप पर magnetic field का भी इफेक्ट पड़ेगा। तो magnetic field क्या है उसकी, बी है मैग्नेट की, ठीक है। सो इसके जो सरकमफेरेंस होगा वो क्या है, टू पाई आर है। तो इस पर फोर्स कितना लग रहा है, पहले हम ये निकाल लेते हैं magnetic field की वजह से। तो जो टोटल फोर्स लग रहा है इस लूप पर वो हो जाता है, मान लो डी एफ, इस छोटे पार्ट के लिए निकाल रहे हैं, ठीक है, डी एल के लिए। So D F equals to हो जाएगा हमारे पास बी I D L, ठीक है, बी I D L, ये टोटल फोर्स लग रहा है, टोटल फोर्स ऑन रिंग, ये जो लूप है इस पर लग रहा है। अब क्या करते हैं, इसको हम इंटीग्रेट कर देते हैं। तो जब इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो जाएगा एफ इक्वल्स टू, और इसकी जो लिमिट होगी वो होगी जीरो से टू पाई आर. आर क्या है हमारे पास, ए है जो कि रेडियस है, ठीक है, इंटू बी I D L, ठीक है, B I D L. So हमारे पास जो फाइनल यहाँ पर एफ की वैल्यू आ जाएगी, फोर्स की वैल्यू होगी, वो क्या होगी, एफ इक्वल्स टू आ जाएगा two pi A I B, I B. So ये हमारे पास वैल्यू आ गई है फोर्स की जो कि लग रहा है जब मैग्नेटिक मैग्नेट रखेंगे, नॉर्थ पोल रखेंगे मैग्नेट का उस लूप पर, लूप के सेंटर पर, तो उस पर जो फोर्स लगेगा इस लूप पर वो क्या होगा, two pi A I B D L, sorry I B, ठीक है। सो ये हमारे पास फोर्स लग रहा है। तो हम यहाँ पर देखें, और ये किस डायरेक्शन में, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, किस तरह यहाँ से ये, ये आ, हम अगर इस तरह से देखें इसको, सो ये मैग्नेट की डायरेक्शन अगर है, ठीक है, तो जो magnetic field जा रही हैं वो क्या जा रही हैं, ऐसे लग रही हैं, परपेंडिकुलर उस पर फॉल हो रही हैं, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल बना रही हैं यहाँ से। तो ये क्या होगा, perpendicular very very near nearly two pi A I B perpendicular to the plane of the wire. तो हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन होगा, ठीक है, जो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा वो करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। सो ये हमारा आंसर होगा।